तो हम पहुच चुके हैं और घर से निकले आज हमारा तीसरा दिन है तो कल बहुत रात को पहुच गया थे इसलिए जो है हम सो के देर से भी उठें तो मैं दिखाती हूँ यहां का नजारा इतना देखने में सुन्दर है इतना अच्छा लग रहा है यह कोई और ही सिटी है मतलब बहुत सुन्दर है केमपस के अंदर तो मैं कैमरा फ्लिफ करती हूँ आप देख लेना यह देखो इतना सुन्दर है इतना अच्छा लग रहा है थोड़ा साही व्यूवर दिख रहा है वैलकॉनी से तो जितना भी दिख रहा है और यह जो फूल है ना यहां पे जो लगे है इतने खुश्वू निकलते हैं इसमें से रात को हम आया थे तो बहुत ज्यादा महक रहा था दो रात और एक दिन सफर करके हम बहुत जादा थक चुके थे इसलिए सुबा लेट पे उठे हैं और अभी बच रहे हैं दिन के सारे बारे बजे तो हम निकल रहे हैं लच करने के लिए अपना प्रेक्फस कर चुके थे पहले ही और यह देखिए हम पहुच चुके हैं यहां पे अभी तो यह है प्लाटिनम टावर यह गुरुग्राम में हर्याना गुरुग्राम में है और हजाम रहे हैं वहां से पचीस में लगे हैं यहां तक आने में लृ armas चांते हैं ल CAR की हुच्छ वर में हैं लुप लेसे के लेग्गे बाल हैए में ौडिंखन बाल है बहुत अच्छे से रखा हुआ था और बहुत जादा हाईजिनिक भी थी लेकिन हम पहला कस्टमर थे जो पार लंच पर पहुचे है एक्चली बर्बीक्यू नेशन का कुछ ऐसा है टाइमिंग है खुलने का जो ब्रेकफस्स में लंच में और डिनर में खुलता है तो हम पहला कस्टमर थे जब हम पहुचे तो मुझे हर चीज बहुत बहुत जादा अच्छा लगा दूसरी बाकी रेस्टरॉन के जिसा नहीं होता है जो खाने के बाद इतना खाया उसके बाद बिल उठेगा तो यहां पर पहले से ही फिक्स है एक इनसान का एक हजार रुपया जो अड चोटा बैच्चा होगा तो फ्री में होता है एक अडल के साथ एक बैच्चा तो इस तरह के से होता है और आप तीन घंटे तक बैट के खा सकते हैं पी सकते हैं मतलब उनका टाइमिंग जब तक खुलेगा तो तक आप बैट के खा भी सकते हैं और जो भी आप खाना चाहे व है उस 1000 के अंदर इंक्लूड होता है और अलग से पेकरनी नहीं पढ़ती है जब से सफर स्टार्ट के आयना हम लोगों ने तो तब से मेरी बेटी बहुत परिशान करिये हमें क्योंकि उसका हाथ भी जला हुआ था तो इतना आराम से वो नहीं रह पाई जोग नहीं पाई इसक से जादा वैने प्रॉंज खाया और बहुत सौक से खाया क्योंकि प्रॉंज मेरा फेवरेट है और हम एक बच्छे से लगभग साड़े चार बचे तक हम रुके और बहुत अच्छा वक्त पिताया पुरा फैमली काफी दो महीने के बात और बार्बीक्यों नेशन्स का जो स साथ जाने वाले थे तो इसलिए यह बाहर हम टैक्सी का वेट कर रहे थे और अभी बनजारा मार ingy passengers की और गया क्याए बादेशार रहे when we finished the और यहां पर पहुचने के अगर मुझे काफी प्यास लग रही थी तो सबसे पहले मैंने गन्य का जूस पिया और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि इस समय गर्मी का टाइम था तो बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी कि यहां पहुचने के बाद सब जिस इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था कि सब लेने को मन कर रहा था लेकिन हम इतनी दूर से गय थे तो मैंने कुछ भी नहीं लिया क्योंकि इस टाइब के चीजे जो है करना थे शरमेक के चीजे यहां पर भी मिल जाती है हमारे असाम मिखाले आप में तो इस लिए मैं बस वहां एक्सप्रोर कर रही थी देख रही थी हर चीजों को देख रही बहुत ही जादा सुन्दर सुन्दर थे तो बहुत दिल एक्दम रहे जाता है वहाँ पर होन टिकॉर का हर आइटेम आपको मिल जाए गए ऐसे कुछ बहुत है अठारा सार से भी जादा उमर के है और इनके प्राइस तो है वह पांच हजार से शायद स्टार्टिंग है बता रहे थे काफी महंगे है बड़ा लाँ चत्री वालाँ गड़ी वालाँ लगड़ी वालाँ झाल कमें रहे हैं कि रहे हैं वालाँ लगड़ी वालाँ लगड़ी वालाँ चाहिए मुझक अवड़ी वालाँ लगड़ी तरीघ औरू घाने पूरो त्रे अना हीर यह होम डिकोर के समाना देखके तो दिल भी नहीं करता है कि इसको छोड़ दू तो इतना जादा अच्छा लगता है मन करता है कि सब कुछ लिया हूँ मैंने कुछ यूट्यूफर्स को देखा था कि बंजारा मार्केट से वो लोग शॉपिंग करके समान को दिखाते हैं तो मैं वहाँ जाके कुछ-कुछ वो सब समान देख रही थी और मुझे कुछ-कुछ समान में मिल गया है और में उसको पकर पकर के देख रही थी कि हाँ यही सावान में ने देखा था या तदल दोल क्यों यही और लुपिंगक को अवे थी और में रही है एसने कि बहिंग ब्लिया लोग ज्याड़ है । गर देखेछेदे? अईोटेछेछे प्याइपर रिह का ऩुमझटेछे? ये ये नखेछे लुकष ये वह प्याओधेछ? आई बीवा निदर है तो गये खरेबूट हम लगफक दो गन्टा हुआ है लेकिन पूरा मार्केद को घूमेन यह इतना बड़ा था और पूरे मार्केट में सेम ही समान जो है पिक रहा था बस की नीचुने एक दो समान को छोड़के पाकिस अप एक जिसे ही समान थे सारे वेंडर्स के पास तो इतना हम गये नहीं आगे और वही से बीच में से खूं के आगे वबद आखिर में हम पेट्रोल साइट पेगे उदर में हाँ जाके हमने कुछ नया चीज़े देखी और वह है अगवान बुद्र की मूर्तिया रखी हुई थी काफी सुन्दर सुन्दर थी मन कर रहा था कि लेकर आओ क्योंकि इस तरीके के चीज़े मैंने अपनी उदर नहीं देखी तो बहुत मन कर रहा लेकर आओ लेकिन वहीं बात होते हैं दिक्कत हो जाती है लाने में इतनी दूर से तो हम कुछ भी नहीं लेकर आए और इस तरह से हम अपने व्लॉग करते हैं फिर मिलेंगे किसी नई व्लॉग में आप लोगों से और उमेद करती हूँ आपको पसंद आया होगा पसंद आये तो एक लाइक जरूर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते हैं कल की व्लॉग में तब तक के लिए बाई